हेलो प्यारे बच्चों, सभी को मेरी तरफ से जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आज इस छोटे से सेशन में मैं आपके लिए लाया हूं एक jee advanced लेवल का प्रॉब्लम, जिसे हम एक बहुत ही रेवोल्यूशनरी तरीके से सॉल्व करेंगे। और जब आप उसका सॉल्यूशन देखेंगे तो आपके मुंह से सिर्फ एक ही वाक्य निकलेगा, वाह सर मजा आ गया। यानी यह प्रॉब्लम आपको बहुत कुछ सिखा कर जाएगा, बहुत कुछ देकर जाएगा, एक नया आइडिया आपके दिमाग में और कैद हो जाएगा। और ध्यान रखिए, an idea can change your life. ये छोटे-छोटे आइडियाज ही तो हैं जो हम आईआईटी जेईई के एग्जाम्स में यूज करते हैं और क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। यानी कि जितने आइडियाज आपके दिमाग में आते जाएंगे, जितने नए-नए आइडियाज आपके दिमाग में भरते जाएंगे, आप उतने ही ज्यादा आईआईटी के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की तरफ बढ़ते जाएंगे। क्योंकि जब आप अलग-अलग वैरायटी के प्रॉब्लम सॉल्व करते हो और उससे नई-नई चीजें कलेक्ट करते हो, तो इन्हीं आइडियाज का यूज करके आप और प्रॉब्लम्स और मुश्किल प्रॉब्लम्स भी सॉल्व कर पाते हो। तो यही आईआईटी का, आईआईटी जेईई का सक्सेस मंत्रा है कि आ, सीखते जाओ और इन आइडियाज को इकट्ठा करते जाओ और इन आइडियाज को यूज करते जाओ और प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पर यह रहा एक प्रॉब्लम आपकी स्क्रीन पर, hundred C six, four into hundred C seven, six into hundred C eight, four into hundred C nine, hundred C ten. अगर इसकी वैल्यू एक्स सी वाई है, हमें एक्स प्लस वाई की पॉसिबल वैल्यूज बतानी है। तो ज्यादा अच्छा तो ये होगा कि आप इस वीडियो को पॉज करें और इसे खुद करने की कोशिश करें। एक छोटा सा क्वेश्चन है बाइनोमियल थ्योरम के चैप्टर से, तो ज्यादा बढ़िया यही होगा कि आप मेरी बात माने, वीडियो को पॉज करें और करके देखें खुद से ट्राई, फिर वापस आइए और देखिए वो तरीका क्या है, ऐसा वो कौन सा रेवोल्यूशनरी तरीका है जिससे हम इसे मिनटों में सॉल्व कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपने मेरी बात मानी होगी, वीडियो पॉज किया होगा और खुद ट्राई सॉल्व करने के लिए ट्राई किया होगा। अगर किया है, हो गया तो अच्छी बात है। अपना सॉल्यूशन का लेंथ देखिएगा कि आपने कितना लंबा उस सॉल्यूशन को किया है, और अगर नहीं हुआ तो और भी अच्छी बात है। आइए देखते हैं सॉल्यूशन। सॉल्यूशन क्या होगा, hundred C six, hundred C six plus four into hundred C seven plus six into hundred C hundred C eight plus four into hundred C nine और प्लस हंड्रेड सी टेन। ज्यादातर बच्चे इस प्रॉब्लम को बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स की प्रॉपर्टी यूज करके करते हैं, N C R plus N C R plus one या N C R plus N C R minus one is equal to N plus one C R. ज्यादातर बच्चे ये प्रॉपर्टी यूज करते हैं, N C R N C R minus one is equal to N plus one C R. So that is the property which most of you will use to solve this problem. उसमें से चार में से एक इधर ले लेंगे, तो इस तरह से कई बच्चे ऐसा सॉल्व करते हैं। आइए इसे एक क्रांतिकारी तरीके से देखते हैं। क्या अगर देखा जाए तो ये लिखा है हंड्रेड सी सिक्स, फोर को लिख सकता हूं four C one, hundred C seven, उससे अगला लिख सकता हूं फोर सी टू, क्योंकि फोर सी टू की वैल्यू सिक्स होती है, into hundred C eight, into hundred C eight, फिर plus four C three into hundred C nine और plus hundred C ten into four C four. ऐसा लिखा जा सकता है? बिल्कुल सर ऐसा लिखा जा सकता है, क्योंकि फोर सी वन की वैल्यू फोर, फोर सी टू की वैल्यू सिक्स, फोर सी थ्री की वैल्यू फोर और फोर सी फोर की value one. So we can write this expression in this way. Yes sir. फिर हम इसको लिख सकते हैं hundred C ninety four. Yes sir. इसको लिख सकता हूं four C one hundred C ninety three into hundred C ninety three. कौन सी प्रॉपर्टी का यूज किया हमने? प्रॉपर्टी यूज की N C R is equal to N C N minus R. Sir ये प्रॉपर्टी तो हमें मालूम है बिल्कुल। और यहां पर इसको लिखा four C two into hundred C ninety two, फिर four C three into hundred C ninety one और लास्ट में hundred C ninety into four C four. अब जरा इस कलेक्शन को गौर से देखिए जो ये लिखा है, ऐसा जरूर लगेगा हंड्रेड में से हंड्रेड सी आर, हंड्रेड में से नाइन्टी फोर का चॉइस, फिर हंड्रेड में से नाइन्टी थ्री का चॉइस, फिर हंड्रेड में से नाइन्टी टू का चॉइस, फिर हंड्रेड में से नाइन्टी वन का चॉइस, फिर हंड्रेड में से नाइन्टी का चॉइस। तो इसको देखकर ऐसा नहीं लगता कि जैसे अगर हमारे पास अगर हमारे पास हंड्रेड बॉयज हों तो we have hundred boys and plus we have four girls, we have four girls, hundred boys four girls, और हमें इसमें से हमें इसमें से सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट 94, सिलेक्ट 94 पीपल, सिलेक्ट 94 पीपल। हमें इसमें से 94 पीपल को सिलेक्ट करना है। अब 94 पीपल सिलेक्ट कैसे करेंगे सर? हो सकता है 94 के 94 बॉयज हो जाएं, 100 सी 94, या फिर 93 तो बॉयज हों एक लड़की फोर सी वन, या फिर 100 सी 93 है ना, 100 सी, ये 100 सी 93, 93 बॉयज और एक गर्ल, बिल्कुल सर। फिर 100 C 92 into four C two, बिल्कुल तब भी 94 लोग आ जाएंगे। या फिर 100 C 91 into four C three, और लास्ट में हो सकता है 90 बॉयज लें और चार की चार गर्ल्स ले लें और चार गर्ल्स ले लें। इस चीज को हम ऐसे भी देख सकते हैं कि हमारे पास टोटल कितने लोग हैं। इसको दूसरे तरीके से देखने का तरीका, इसके हमारे पास हैं 104 पीपल, 104 पीपल हैं टोटल मिला के, और कितने लोग सिलेक्ट करने हैं? 94। तो नंबर ऑफ वेज कितने होंगे? 104 सी 94।
अरे वाह, खत्म, आ गया आंसर 104 सी 94। यानी कि अगर मैं इसको सम को एस कहूं तो बेटा एस की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई सर? एस की वैल्यू मेरे पास आ गई 104 सी 94। तो अब हमसे पूछा जा रहा है what can be x plus y. तो जरा देखें, इसको हम 104 सी 104 माइनस 94 भी लिख सकते हैं, जो कि बन जाएगा 104 सी 10। तो देयरफॉर एस की वैल्यू हो गई 104 सी 94 या फिर 104 सी 10। तो अगर यह एक्स सी वाई के बराबर है तो एक्स प्लस वाई हो सकता है 104 plus 94, that is 198, और it can be x plus y can be 104 plus 10, that is 114। यानी कि दो आंसर्स आएंगे 198 and 114। So Agra and Calcutta are the correct answers to this problem. तो आपने देखा कैसे हमने चॉइसेस से ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया, पीएनसी लगाकर, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लगाकर बाइनोमियल थ्योरम का प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया। इसी तरह से आइए एक प्रॉब्लम और देखते हैं जो jee advanced में आ चुका। jee advanced 2010 बाइनोमियल थ्योरम की चैप्टर से क्या कह रखा है, आर है 0 1 2 3 से लेकर 10 तक, A R B R C R denote respectively the coefficients of x की पावर are in this. तो what is A R? A R is coefficient of, coefficient of किसका कोएफिशिएंट है? कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की power r in 1 plus x की पावर 10। आप जानते हो कि इसकी जनरल टर्म जो होगी, इसकी जो जनरल टर्म होगी वो क्या होगी सर? वो होगी N C R into one की पावर एन माइनस आर और एक्स की power r. What is coefficient of x की power r? Therefore coefficient of x की पावर आर हो जाएगा ए आर और वो हो जाएगा टेन सी आर। यहां पर अगर यहाँ 10 है तो जनरल टर्म तो ये होगी, हाँ सर जनरल टर्म तो ये होती है। यहाँ पर एन की जगह कितना लिख दूं? 10 लिख देता हूँ, एन की जगह 10 और यहाँ हो जाएगा 10 माइनस आर, 1 की power 10 minus r into into x की पावर आर। तो जनरल टर्म हमारी ये हो गई, तो कोएफिशिएंट कितना हो गया सर? कोएफिशिएंट हो गया टेन सी आर, तो ए आर तो हो गया टेन सी आर। इसी तरीके से बी आर क्या है सर? बी आर है कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की power r in 1 plus x की power 20, and on simple terms that can be straight away written as, बिल्कुल इसी तरीके से तो बी आर की वैल्यू हम लिख सकते हैं, बी आर की वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी सी आर, क्योंकि बस एन में फर्क है, वहां एन टेन था, यहाँ एन ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी सी आर। इसी तरह से सी आर हो गया कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की power r in 1 plus x to the power 30, and that would be nothing but C R is equal to thirty C R, that is thirty C R, तो दैट इज सी आर। अब वो कह रहा है कि हमें इस सीरीज का सम बताना है। सीरीज क्या है? समेशन।
r varies from 1 to 10, AR into B10 into BR और minus C10 into AR. तो we have to find the sum of this series. तो अगर हम इस सीरीज के सम को S कह दें तो S की वैल्यू क्या हो जाएगी? S की वैल्यू हो जाएगी summation r varies from 1 to 10, 1 to 10, yes, AR, AR is nothing but 10 CR into B10, B10 is nothing but 20 C10 and into C, BR, BR is again 20 CR, फिर minus C10, C10 is 30 C10, 30 C10 into AR, that is again 10 CR, that is again 10 CR, यानी कि यह बन गया समेशन, समेशन डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा 10 CR into 20 CR, 10 CR into 20 CR और समेशन के बाहर आ जाएगा 20 C10 because it is a constant, उसके ऊपर उसमें R नहीं है तो R varies from 1 to 10। फिर दूसरा minus 30 C10 into summation R varies from 1 to 10 into 10 CR का स्क्वायर, 10 CR का स्क्वायर। सो हमें इस सीरीज का सम फाइंड करना है। So we have to find the sum of this series. आइए देखते हैं इस सीरीज का सम कैसे फाइंड करेंगे। तो इस सीरीज में S is equal to 20 CR summation R varies from 1 to 10। अब देखो ट्रेडिशनल तरीका क्या है, वही एक्सपेंशन लिख लो, 1 प्लस एक्स की पावर एन और 1 प्लस एक्स की पावर 20, 1 प्लस एक्स की पावर 10 और 1 प्लस एक्स की पावर 20 का, तो into 20 C R, 10 C R into 20 C R minus 30 C R summation R varies from 1 to 10, 10 C R into 10 C R, जो कि 10 सी आर का होल स्क्वायर बन गया। अब देखो मैं क्या करता हूँ, यहां पर क्या करो, ये 20 सी आर है, हाँ सर, इसको लिख दो R varies from 1 to 10 और इसको लिख दिया 10 सी आर और इसको दिया 20 सी 20 माइनस आर, हाँ sir 20 C 20 minus R minus 30 C 10, 30 C 10 था भाई, 30 सी 10, 30 सी 10 और summation R varies from 1 to 10, 10 C R into 10 C 10 minus R, yes sir, ऐसे लिख दिया। तो अगर मैं इसे एक्सपैंड करता हूं तो 20 सी आर इंटू ये कितना बन गया, फिर ये बन गया 10 C R, 10 C one into 20 C nineteen, 10 C two into 20 C eighteen, और फिर यही कार्यक्रम लास्ट तक 10 C ten twenty C ten. Yes sir, ये बन गया भाई पहला। और दूसरा बन गया thirty C ten into ten C one into ten C nine, फिर ten C two, ten C eight and plus so on ten C. अब जो समझदार बच्चे हैं उन्हें तुरंत दिखाई दे गया होगा, यह बन गया है, यह जो बन गया, इसको देखकर ऐसा नहीं लग रहा कि क्या, इसको देखकर ये समझ में आता कि अगर हमारे पास टेन बॉयज हों और ट्वेंटी गर्ल्स हों, ट्वेंटी गर्ल्स, और जरा गौर से देखो टेन सी वन का मतलब एक boy nineteen girls, ten boy two boys eighteen girls. तो हमें चाहिए number of ways of selecting at least one boy. This is equal to, ये जो नंबर लिखा हुआ है इसमें कम से कम एक लड़का आ रखा है। हमें कितने लोग सिलेक्ट करने हैं इसमें से? इसमें हमें सिलेक्ट करने हैं, इसमें हमें सिलेक्ट करने हैं twenty people, twenty people and at least one boy, at least one boy, कम से कम एक बॉय तो चाहिए ही चाहिए, कम से कम एक बॉय। तो क्या होगा सर, ये ट्वेंटी सी टेन था भाई, ये ट्वेंटी सी टेन है, मैंने आर लिख दिया गलती से, यहाँ ट्वेंटी सी टेन है शुरू से, हाँ this is twenty C ten, twenty C ten, यहाँ भी ट्वेंटी सी टेन है मेरे ख्याल से, ज़रा देख लेना, हाँ सर ट्वेंटी सी टेन ही है, तो ट्वेंटी सी टेन लिख देते हैं भाई यहाँ। और सेकंड वाले में वैसे भी थर्टी सी टेन ही था, हाँ सर ट्वेंटी थर्टी सी टेन ही है। तो क्या करें सर, टोटल लोग हो गए थर्टी, टोटल लोग हो गए thirty, thirty C, thirty C twenty, उसमें से हमें कम से कम एक लड़का चाहिए, तो माइनस द केस जब हम एक भी लड़का सिलेक्ट नहीं करते, यानी कि ट्वेंटी की ट्वेंटी गर्ल्स सिलेक्ट कर लेते हैं, minus twenty C twenty, minus twenty C twenty. क्यों? हमें कम से कम ट्वेंटी पीपल सिलेक्ट करने हैं, सिलेक्ट ट्वेंटी पीपल, और एटलीस्ट उसमें से एक लड़का होना चाहिए। तो क्या किया, select twenty people, thirty C twenty minus, कम से कम एक लड़का चाहिए तो माइनस वो केस कर दो जब एक भी लड़का सिलेक्ट नहीं किया, माइनस ट्वेंटी सी ट्वेंटी, यानी बीस के बीस लड़कियां सिलेक्ट कर ली। फिर माइनस थर्टी सी टेन, अब जरा इधर आ जाओ, इसको देखकर आपको समझ में आता है कि फिर से यहां पर वही कहानी दोहराई जा सकती है, ten boys plus ten girls, और हर बार कितने लोग सिलेक्ट हो रहे हैं सर, यहाँ एक लड़का नौ लड़कियां, यहाँ दो लड़के आठ लड़कियां, यानी कुल मिलाकर दस लड़के ही सिलेक्ट हो, दस लोग ही सिलेक्ट हो रहे हैं, जीरो और टेन, सर फिर से दस, यानी कि अब की बार हमें फिर से यहां पर ten to be selected, ten to be selected, यानी कम से कम दस, यानी हमें दस लोग सिलेक्ट करने हैं।
selected and at least one boy, at least one boy, और कम से कम एक बॉय तो चाहिए ही चाहिए। तो फिर से यहां पर सिंपल हो गया वो भी, कैसे, twenty C ten, twenty C ten, total लोग दस बीस हैं, माइनस जब एक भी, एक भी बॉय सिलेक्ट ना हो, यानी दस की दस लड़कियां सिलेक्ट हो जाएं, तो that would be the answer in this case. तो अगर आप देखें थर्टी सी टेन, ये हो गया twenty C ten, thirty C twenty minus twenty C ten into one, फिर प्लस नहीं minus thirty C ten, thirty C ten into twenty C ten और plus thirty C ten into one. Yes sir. तो अगर आप देखें तो आप साफ साफ देख सकते हैं कि यह टर्म और यह टर्म कैंसिल आउट हो गई। सर ये कैंसिल आउट कैसे हुई? Twenty C ten, twenty C ten, thirty C twenty और थर्टी सी टेन बराबर होता है, N C R is equal to N C N minus R. तो ये दोनों टर्म्स कैंसिल आउट हो गई। तो आपके पास क्या बच गया सर? हमारे पास बच गया thirty C ten minus twenty C ten, twenty C ten. अगर देखा जाए ये क्या लिखा है सर? ये लिखा है कैपिटल सी टेन। क्यों? हमें याद है कि कैपिटल सी आर था थर्टी सी आर, तो थर्टी सी टेन कितना हो जाएगा? कैपिटल सी टेन। और इसी तरीके से, और इसी तरीके से अगर देखा जाए तो ट्वेंटी सी टेन हो जाएगा minus B ten, minus B ten. एक बार देख लो, तो यह आ गया C ten minus B ten, C ten minus B ten, यानी कि I I T Delhi is the correct answer to this problem. तो यहां पर आपने फिर से देखा कि हमने इस प्रॉब्लम में कैसे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन का यूज किया to solve problem on, to solve a problem on binomial theorem. यानी कि हम बाइनोमियल थ्योरम का, बाइनोमियल थ्योरम को परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के साथ बहुत अच्छे से आ, मिक्स करके बहुत सारे प्रॉब्लम्स आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही रखेंगे। और जाते जाते सबको मेरी तरफ से thank you. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले सेशन में। Thank you everyone, thank you.